पिछले लेक्चर में जो हमारी कहानी चल रही थी वो कहानी थी फूड ग्रेन के मैनेजमेंट की। यहाँ पे मैंने रुक के आपको पूरा food corporation of India, India में जो है पीडीएस का रिफॉर्म, पीडीएस की शुरुआत अंग्रेजों के ज़माने से लेके सब कुछ बताया था। मिनिमम सपोर्ट प्राइस वगैरह जितना भी प्रोक्योरमेंट होता है, शुगर केन की प्राइसिंग कैसी होती है, फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइसिंग क्या है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या है, अंत्योदय अन्न योजना क्या है। इसके साथ ही साथ मैंने आपको पूरा आईसीडीएस, मिड डे मील, ये सारी चीज़ें समझाई थी अच्छे से। तो ये सारा कुछ कवर हो गया है, क्योंकि मुझे एक आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग देनी थी कि आपको जो एग्रीकल्चर में बहुत प्रॉब्लम आती है कि कहाँ से पढ़ना है, तो यहीं पे कवर कर लिया है मेंस का सिलेबस, prelims का सिलेबस। अब चलिए जो मेन टेक्स्ट है हमारे pt365 में उस पर चलते हैं। तो पहला टॉपिक है हमारा 7.2 food grain management. Food grain की मैनेजमेंट कैसे की जाए इंडिया में, कहाँ से कैसे जो है दूसरे जगह से जहाँ पे कमी हो वहाँ कैसे पहुँचाया जाए, अगर कहीं पे ज़्यादा है तो वहाँ से। तो पहला टॉपिक है 7.2.1 फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, यहीं से शुरुआत की थी, उसके अंदर हम चले गए थे डीप। तो अब जो है हम इसकी ऊपर से टेक्स्ट के हिसाब से शुरुआत करते हैं। फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का मैंने आपको न्यूज़ ये बताया था कि कैबिनेट ने उसका कैपिटल जो है, कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया में कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है 3500 से 10,000 करोड़ कर दिया, बढ़ा दिया है ताकि ज़्यादा कैपिटल इन्फ्यूज़न हो तो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया जो है ज़्यादा अच्छे से काम कर सके, लोगों को अनाज मिल सके, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का डेट कम हो सके, एफिशिएंसी बढ़े। इन सारे कारणों से गवर्नमेंट ने उसमें जो कैपिटल का ऑथराइजेशन किया है। मैंने आपको इसके लिए पूरा न्यूज़पेपर आर्टिकल कवर करा दिया था, तो एक लाइन से मैंने वहाँ पे है न्यूज़पेपर आर्टिकल और बहुत कुछ आपका कवर करा दिया था। अब चलिए आगे चलते हैं। हालांकि ये सारी चीज़ें मैंने आपको पिछले लेक्चर में कवर करा दी हैं, लेकिन आपकी संतुष्टि की एक फीलिंग के लिए, कंप्लीशन की फीलिंग के लिए जो यहाँ पे दिया हुआ उसको भी पढ़ेंगे। तो ये हमने पढ़ा था कि food corporation of India is the nodal agency under ministry of consumer affairs, food and public distribution. इस मिनिस्ट्री के मैंने आपको बाकी डिपार्टमेंट पढ़ाए थे, आपको याद रखना चाहिए उसको। तो ये क्या करती है food corporation of India minimum support price पे फार्मर से अपना, अपना जो एग्रीकल्चर का प्रोड्यूस है वो लेती है और उसके बाद उसका क्या करती है, ये प्रोक्योरमेंट का स्टेज हो गया। उसके बाद अपने आप जो उसके गोडाउन हैं, सिलोज हैं, तरह तरह के होते हैं स्टोरिंग स्ट्रक्चर, don't worry मैं आपको दिखाऊंगा कैसे कैसे स्टोर करते हैं ये लोग, स्टोरेज करते हैं, उसमें काफ़ी कुछ जो है रॉटिंग वगैरह भी होती है, है ना। So everything they procure then they store according to the situation. अगर सरप्लस है तो स्टोर करेंगे। फिर कहीं पे मान लीजिए कि डिफिशियंसी है किसी स्टेट में या किसी को लोगों को जो है डिफरेंट गवर्नमेंट के जो स्कीम है आईसीडीएस के अंदर, तो उसको लोगों को अवेलेबल कराना है तो मूवमेंट करनी पड़ेगी फूड ग्रेन की, तो मूवमेंट की जिम्मेदारी भी इसकी है। फिर लास्ट में पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन होगा तो वो स्टेट गवर्नमेंट को दे देगी और फिर स्टेट गवर्नमेंट जो है अपने फेयर प्राइस शॉप में उसको डिस्ट्रीब्यूट करवाएगा, ठीक है। बफर स्टॉक, कहीं कोई अकाल पड़ जाए, सूखा पड़ जाए, कुछ ऐसी कंडीशन हो जाए तो बफर स्टॉक होना चाहिए। या मान लीजिए कि किसी साल जो है किसी पार्टिकुलर फसल की उपज जो है कम हुई है तो स्टॉक करके रखना पड़ेगा ना, नहीं तो आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो ये सारे फंक्शन जो होते हैं फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के होते हैं। अब यहाँ पे एक बहुत कॉन्सेप्चुअल बात है कि जो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया आपका प्रोक्योरमेंट करता है फूड ग्रेन का, मान लीजिए कि आप किसान हैं तो आप उसको बोला आपने फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस दे दो, मार्केट में ठीक, ठीक जो है प्राइस नहीं मिल रही है या मेरा अनाज जो है मार्केट तक पहुंच नहीं रहा है, ऐसे ऐसी प्रॉब्लम है, तो आप जो है प्रोक्योरमेंट कर लो। आप लेके गए 5 किलो, तो क्या आप 10 किलो लेके जाएंगे, 1 टन लेके जाएंगे, 50,000 किलो के लेके जाएंगे, कितना भी लेकर जाएंगे, तो क्या कोई बार है इस पर? ये कॉन्सेप्ट क्लियर कर देना चाह रहा हूँ। नो, ओपन एंडेड प्रोक्योरमेंट होती है। आपको जितना भी मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे फूड कॉर्पोरेशन को इंडिया को देना है उतना उनको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो ये एक अच्छी बात है, लेकिन इसका एक निगेटिव इंपैक्ट भी है। जरूरत नहीं है तो फिर भी प्रोक्योर कर रहे हैं, तो फिर सड़ेगा गलेगा, चूहे खाएंगे, फिर आपको जो है लोगों को पीडीएस में वो दिया जाएगा और कई बार लोग जो है इलनेस फील करते हैं। लोग बोलते हैं कि नहीं, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया में स्टोर किया हुआ फूड नहीं खाना चाहिए, खतरनाक होता है। ऐसी चीज़ें भी होती हैं, इसीलिए तो रिफॉर्म आया था ना शांता कुमार का। तो एफसीआई जो है प्रोक्योर करता है आपके फूड ग्रेन्स की मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे, इतना यही याद रखिएगा फार्मर से। दूसरा कि ओपन एंडेड बेसिस पे करता है, that means कि आप जितना भी उसको दोगे उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। Accepting all the grains that are sold to it by farmers, ये रूल है। लेकिन उसमें क्लॉज है कि गवर्नमेंट का जो मिनिमम एक क्राइटेरिया हो कि एक यूनिफॉर्म क्वालिटी स्पेसिफिकेशन उसको करे। आप सड़ा गला अनाज दे दोगे तो नहीं लेगा ना। This is very much understandable, right? If your grain qualifies some minimum eligibility criteria specification, कि उसमें कोई जो है फफूंद ना लगी हो, फंजाई ना लगी हो, बैक्टीरिया ना लगा हो, हद से ज़्यादा पेस्टिसाइड ना यूज़ किए हों, एक स्टैंडर्ड हो, तो स्टैंडर्ड के ऊपर आप कितना भी दे दीजिए गवर्नमेंट को लेना पड़ेगा। जब अब एक दो मैंने आपको पहले बताया था कि जब शांता कुमार कमेटी ने क्या, कमेटी ने क्या बोला कि खाली आप फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया से प्रोक्योरमेंट मत करवाओ, स्टेट एजेंसीज को भी बोलो ताकि मूवमेंट जो है कम करनी पड़े। अगर अपनी स्टेट में बांटना है तो सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसी को क्यों इन्वॉल्व कर रहे हो, इतना लोड क्यों कर रहे हो? तो इसका क्या मतलब पहले से कोई स्टेट एजेंसी प्रोक्योरमेंट नहीं करती थी? करती है, कम करती है। Procurement is also done by state government agencies and private rice millers on behalf of FCI. यहीं पे तो शांता कुमार कमेटी ने अपना रिपोर्ट दिया था कि आपने इतना बना के रखा है कि प्राइवेट राइस मिलर को इतना प्रोक्योरमेंट करना पड़ेगा, इतना मत करिए। एक एलिजिबिलिटी की नहीं 55% 60% प्राइवेट से ही करना है, ये मत करिए। ये जो है स्टेट गवर्नमेंट एजेंसीज को जो है अपनी जिम्मेदारी लेनी चाहिए। तो प्राइवेट राइस मिलर को बोल देते हैं कि आप एक काम करिए, हमारे लिए फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया हर जगह तो नहीं इन्वॉल्व हो सकता, तो प्राइवेट वालों को अपना ठेका दे देता है, समझ गए, प्राइवेट राइस मिलर को कि आप भी थोड़ी प्रोक्योरमेंट कर दीजिए। इसके अलावा स्टेट गवर्नमेंट तो गवर्नमेंट एजेंसी है, वो भी प्रोक्योरमेंट करती है। तो कल को ये क्वेश्चन आ जाए कि खाली food corporation of India procurement करती है, तो राइट करके मत आ जाइएगा, स्टेट गवर्नमेंट एजेंसीज करती है। और फूड कॉर्पोरेशन के इंडिया के बिहाफ पे दूसरी एजेंसीज भी हैं प्राइवेट जो आपके राइस मिलर हैं वो भी प्रोक्योरमेंट करती हैं। नाउ पूरे सारे आपके जो फूड हो गए प्रोक्योरमेंट हो गई, अब एक तो पूरा पूरा जो है टीला बन गया, तो वो जो है उसका सेंट्रल पूल बनाएगा। किसका? फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का जो अनाज उन्होंने जितना प्रोक्योरमेंट किया सारा मिला जुला के फूड ग्रेन जो है एक सेंट्रल पूल बनाएगा। The grains are moved from the surplus states to the consuming states for distribution and for creation of buffer stock and stored in FCI godowns. तो यहाँ से प्रोक्योरमेंट करने के बाद एक सेंट्रल पूल बन गई, जैसे आपका जो आईजीएसटी का टैक्स होता है उसी तरह की चीज़ है, एक सेंट्रल पूल बन गई। अब उसका क्या करें? एक तरीका ये है कि मान लीजिए कि पंजाब हरियाणा में सरप्लस है, आपको बिहार है, बंगाल है या उड़ीसा में देना है, तो आप जो है डेफिशिएंसी स्टेट में दे दो, वो कंज्यूमिंग स्टेट कहे जाएंगे क्योंकि वो खा रहे हैं अनाज जो पंजाब हरियाणा से आया मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे। लोगों को एक रुपये, दो रुपये, तीन रुपये में जो है पीडीएस में मिल रहा है, तो लोग जो है गरीब लोग हैं ले रहे हैं वहाँ से।
ठीक है, एक तो दूसरा ये हुआ कि मान लीजिए कि कहीं कल को कोई कलामिटी आ गई, उसके लिए एक बफर स्टॉक क्रिएट करना पड़ेगा, या प्राइस स्टेबलाइजेशन के लिए कि कहीं ज़्यादा किसी चीज़ की प्राइस ना बढ़ जाए तो लोगों को एक दो तीन रुपये में दे दिया जाए। तो दो तरह के फंक्शन हो गए, एक तो आपके स्टेट में किसी भेजना है किसी स्टेट में तो वहाँ चला जाए, दूसरा उसका बफर स्टॉक बनाना है तो उसको स्टॉक को जमा कर ले अपने एफसीआई के गोडाउन होते हैं इसके लिए, बड़े बड़े सिलोज होते हैं, पिट करके बनाते हैं, कंटेनर होते हैं, डिफरेंट टाइप के गोडाउन होते हैं, वो आगे के टॉपिक में डिस्कस किया हुआ है। अब यहाँ एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है, अभी तक हमने जितना पढ़ा उससे हमारा फोकस ये हो जाता है कि खाली पीडीएस में जाता है। नहीं यार, पीडीएस में नहीं जाएगा ना, सब कुछ पीडीएस में नहीं जाएगा ना, जरूरी तो नहीं है कि उतनी रिक्वायरमेंट हो। तो ओपन मार्केट सेल्स स्कीम भी होती है। फूड ग्रेन जो है आपके एफसीआई के, एफसीआई ने प्रोक्योरमेंट की एक, और दूसरा क्या मैंने बताया था, मैंने जो प्राइवेट राइस मिलर बताया था वो तो एफसीआई के बिहाफ पे ही था। तो एक तरफ आप एफसीआई ले लो, दूसरी तरफ आप स्टेट गवर्नमेंट एजेंसीज ले लो, ये सारे जो प्रोक्योरमेंट करते हैं तो वो डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन कभी कभी ओपन मार्केट सेल्स स्कीम भी करते हैं, जैसे आपका गवर्नमेंट सिक्योरिटी का करता है ना rbi, जरूरत पड़े तो किस लिए करता है, लिक्विडिटी को कम करने के लिए, ज़्यादा करने के लिए। सिमिलरली अनाज के लिक्विडिटी को कम करने के लिए, ज़्यादा करने के लिए, ऑब्वियसली ज़्यादा करने के लिए ही ओपन मार्केट सेल्स स्कीम भी है। तो ये भी याद रखिएगा, ओपन मार्केट सेल्स स्कीम भी है, तो इसमें पीडीएस में नहीं जाएगा ये वाला अनाज, ये जाएगा फूड ग्रेन एक प्री डिटरमाइंड प्राइस पे, ऑब्वियसली सस्ते प्राइस पे ओपन मार्केट में बेच दिया जाएगा। बाकी जो डीलर वगैरह आएंगे, जो बड़े होलसेलर आएंगे, वहां से एफसीआई से खरीद के लेके जाएंगे। क्यों करेंगे? मान लीजिए कोई लीन सीजन है, अब पीडीएस के थ्रू सबको तो पॉसिबल नहीं है ना, पीडीएस तो एक पार्टिकुलर जो है लोग एलिजिबल होते हैं उनके लिए है, लेकिन कल को आप मैं जो हम लोग पीडीएस में ना भी कवर हो रहे हैं गरीब में, लेकिन हमें भी जो हो सकता है कि कोई ऐसा अनाज हो जाए जिसकी कीमत हो जाए सौ रुपये और ऐसे वो मार्केट में दस रुपये में मिलता था, तो एफसीआई क्या करेगी, एफसीआई अपना जो बफर स्टॉक था उसे ओपन मार्केट सेल करवाएगी और आपको बीस रुपये में अवेलेबल करा देगी, एक प्री डिटरमाइंड प्राइस फिक्स कर लेगी और थोड़ा जो है सस्ते में अवेलेबल करा दी, दी जाएगी। तो ये होता है open market sales scheme, time to time किया जाता है ताकि मार्केट में आपके किसी कोई लीन सीजन, लीन सीजन में मतलब कि जो पतला सीजन है जहाँ पे उपज कम हुई है, उस सीजन में मार्केट में प्राइसेस को मॉडरेट करने के लिए ओपन मार्केट प्राइसेस वगैरह पे किए जाते हैं डेफिसिट रीजन में। ऑब्वियसली जहाँ पे डेफिसिट है वहाँ करेगा ना, सेंट्रल पूल से लेकर जाएंगे, बाकी स्टेट गवर्नमेंट तो अपने स्टेट में ही करेगी। In India food grains are stored using traditional structures by small farmer. ये I am not talking about FCI का स्टोरेज, जो ट्रेडिशनल होता है स्ट्रक्चर एक स्मॉल फार्मर का क्या होता है, भांड होता है, मिट्टी का भांड बना लेगा, है ना, हमारे गांव में भी होता है, मिट्टी का ऐसा भांड बना लेगा, यहाँ पे छेद होता है, उसमें अपने ग्रेन स्टोर कर लेता। बताइए सब में घुन लग जाती है, हमारे घर भी लग जाती थी, या फिर मटके वगैरह में डाल लिया अगर कम है तो, और बहुत कम है, बहुत कम है तो अपना जो बेड होता है बेड के नीचे डाल लिया। तो ये सारे जो होते हैं ट्रेडिशनल स्ट्रक्चर होते हैं, है ना। The surplus grains are stored with the government agencies, government agencies जो स्टोर करती है, जो एक्स्ट्रा हो जाता है प्रोक्योरमेंट के बाद food corporation of India store करती है।
सेंट्रल एंड स्टेट के वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन, ये पहले ही बता दिया, सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन मैंने सीडब्ल्यूसी पूरे अच्छे से पढ़ा दिया, तो I am not going to repeat that. CWC भी स्टोर करता है, स्टोर करता है, और स्टेट के वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन भी स्टोर करते हैं। और वही शांता कुमार बोल रहे हैं कि एफसीआई को ही इतना क्यों करवा रहा हो, जो स्टेट वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन है, जो सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन है, उनके पे तो, उन पे भी तो थोड़ा लोड दो ना, एफसीआई पे इतना लोड क्यों रखा है। अब सुनिए, मेन जो है अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आपका कि इकोनॉमिक कॉस्ट टू एफसीआई क्या होता है, एफसीआई को क्या कॉस्ट लगता है, क्या खर्च होता है, क्यों गवर्नमेंट कैपिटल बढ़ाना चाह रही है। Economic cost to FCI includes acquisition cost of food grains. आपने जाके एक एक किसान से जाके जमा किया तो वहाँ पे अपने लेबरर लगाओगे ना, जो चढ़ाना है ट्रक पे आपको आपका गांव से लेके अनाज किसान से लेके, तो एक्विजिशन कॉस्ट तो लगेगा कुछ। और दूसरा आपने एमएसपी पे लिया है तो थोड़ा तो किसान को जो आप दोगे पैसा, तो किसान को पैसा दोगे, लेबर का कॉस्ट होता है, बहुत कुछ होता है, तो वो सारी जो होती हैं चीज़ें जो खर्च होती हैं उसको बोलते हैं acquisition cost of food grains at MSP. MSP पे ही लेता है एफसीआई, याद रखिएगा। दूसरा प्रोक्योरमेंट इंसिडेंस, अच्छा इसको अलग कर दिया, एमएसपी के कारण जो चलिए खर्च हुआ वो एक अलग हेड में डाल दिया है, कोई दिक्कत नहीं। Acquisition cost of food grains कितना एमएसपी पे, जैसे आपने मान लीजिए पाँच रुपये पे लिया है, पाँच किलो लिया है, तो पच्चीस रुपये तो वहाँ लग गए, पच्चीस रुपये लग गए, ये हो गया acquisition cost of food grains at MSP. दूसरा प्रोक्योरमेंट इंसिडेंटल्स, इंसिडेंटल क्या होते हैं, कोई चीज़ आप कर रहे हो तो उस इंसिडेंट से कुछ और चीज़ें हो जाती हैं, तो आप प्रोक्योरमेंट कर रहे हो तो लेबर का चार्ज लगेगा, ट्रांसपोर्ट का चार्ज लगेगा, ट्रक ड्राइवर तो पच्चीस हज़ार रुपये महीने लेता है। गोडाउन में स्टोर कर रहे हो, अगर आपका गोडाउन नहीं है, आपने जो प्राइवेट कहीं स्टोर किया हुआ है तो उसके रेंट भी दोगे। ये आपके जो है प्रोक्योरमेंट इंसिडेंटल्स के हो गए खर्च, पहला हो गया एमएसपी वाले पे खर्च, फिर डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट भी तो लगेगा, डिस्ट्रीब्यूशन के टाइम पे भी आपका फ्रेट इन्वॉल्व होगा, सामान को इधर से उधर ले जाना, हैंडलिंग इन्वॉल्व होगी, और स्टोरेज करोगे नहीं इंटरेस्ट चार्जेस भी लग सकते हैं, लॉसेज ड्यूरिंग स्टोरेज भी होती है, चूहा खा गया आधा तो वो लॉसेज भी तो कॉस्ट है। ये सारे जो है इकोनॉमिक कॉस्ट हैं एफसीआई के, समझे। अब आप खुद सोचिए कि इतना करने के बाद और पीडीएस में देने के बाद सेंट्रल इशू प्राइस पे, सेंट्रल इशू प्राइस क्या होता है, जो एफसीआई अपना अनाज देता है आपके स्टेट गवर्नमेंट वगैरह को, उसकी बात कर रहे हैं पीडीएस के लिए, वो सेंट्रल इशू प्राइस होता है। उसके बाद वो जाएगा पीडीएस में आपके फेयर प्राइस शॉप में। तो आप खुद सोचिए कि यहाँ पे क्या खर्च ज़्यादा होता होगा। अब दिस इज़ वेरी ऑब्वियस कि आपको जो यहाँ पे पहले से आपने पच्चीस रुपये लगा रहे थे, जो इंसिडेंटल चार्जेस वगैरह लगा रहे थे वगैरह वगैरह करके आपका अच्छा खासा खर्च हो जाता है। मान लीजिए एक हज़ार रुपये का खर्च हो गया, तो ये सारे आपके क्या हो गए, इकोनॉमिक कॉस्ट टू एफसीआई हो गया, प्रोक्योरमेंट में, इंसिडेंटल में, डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट में एक हज़ार खर्च हो गया। और सेंट्रल इशू प्राइस तो आपको पता है बहुत सस्ते में बेचना पड़ता है, तो एक हज़ार खर्च हो गया। लेकिन मान लीजिए कि फिर भी वहाँ पे आपने सात सौ रुपये में बेच दिया इसको, तो आपके लॉस कितना हुआ, 300। तो ये क्या हुआ लॉस, तब निगेटिव, आपका लॉस हो गया 300। यही जो 300 का लॉस हुआ इसी को गवर्नमेंट जो है फूड सब्सिडी बोलती है और ये एफसीआई को दे देती है। कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो गया? जितना गवर्नमेंट इसके एफसीआई को प्रोक्योरमेंट में, डिस्ट्रीब्यूशन में, इंसिडेंटल में लगा वो खर्च हुआ मान लीजिए 1000, फिर बाद में सेंट्रल इशू प्राइस पे आपके एफसीआई ने स्टेट गवर्नमेंट को दे दिया, उसने पीडीएस वगैरह में दे दिया, फेयर प्राइस शॉप में दे दिया, वो तो आपको कम में देना पड़ेगा, तो वो आपको 700 में, आपका खर्च यहाँ से नहीं निकलता, याद रख लीजिए, खर्च यहाँ से नहीं निकलेगा क्योंकि आपको सेंट्रल इशू प्राइस भी बहुत कम होता है। आपने लिया सस्ते में, वहाँ खर्च पड़ गया आपका, ट्रांसपोर्ट कराया, डिस्ट्रीब्यूट कराया, सब कराया, 1000 खर्च कर दिए। अब जब उसको बेचने गए सेंट्रल इशू प्राइस पे, I am talking about FCI, जब बेचने गए वो लोग 700 रुपये ही मिले, तो लॉस जो है आपका कितना हुआ, यहाँ पे आपको 700 प्लस मिला था, माइनस जो खर्च हुआ था 1000 हुआ था, तो 300 रुपये का आपको जो लॉस हो गया। अब यही जो लॉस है गवर्नमेंट भर देती है, इसी को हम लोग फूड सब्सिडी बोलते हैं, समझे? फूड सब्सिडी आपको एक एक अकाउंट का नहीं काउंट हो रहा, ओवरऑल काउंट हो रहा है। तो यही सुनिए, difference between economic cost and central issue price of food grains under various schemes, जो भी जाता है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट मैंने आपको पूरा पढ़ा दिया, तो उसके अंदर जितना स्कीम आपका जो है गवर्नमेंट जो इशू करती है सेंट्रल इशू प्राइस पे, वही जो है ऑपरेशनल लॉस है एफसीआई का, उसी को थोड़ा कम वम करने के लिए कैपिटल यहाँ पे बढ़ाया गया था, उसी को गवर्नमेंट जो है ऑपरेशनल लॉस को रियम्बर्स कर देती है, that is known as food subsidy of India, food subsidy of India. अब यहाँ पे जब गोडाउन वगैरह की बात आई तो कभी-कभी ये भी होता है कि किसान जो है एफसीआई के पास ना जाए, किसान क्या करे कि एक, एक वेयर हाउस में अपना सामान डाल दे कि ठीक है वेयर हाउस में डाल देता हूँ, मेरे पास तो घर, घर में जो हड़ियाँ हैं, हड़ियाँ में कितना स्टोर करूँगा, वेयर हाउस बड़ा सा है, वेयर हाउस देखिए कैसे होते हैं, कुछ इस तरह के वेयर हाउसेज होते हैं, देख रहे हैं। अब यहाँ पे क्या होगा कि किसान क्या करेगा कि अपनी 5 बोरी यहाँ पे जमा करा देगा, है ना, और वो बोलेगा कि आप यहाँ पे रखिए, ये मेरी संपत्ति हो गई। किसान ने यहाँ पे जमा किया तो जो वेयर हाउस वाला है वो क्या बोलेगा, उसको एक रसीद लिख के देगा, रसीद लिख के देके एक तरह की गिरवी संपत्ति होगी, आप समझ रहे हैं। ये मान लीजिए, चलिए इसको लेते हैं, ये आपका यहाँ पे इतनी बोरियां आपने डाल दी। अब ये कोई वेयर हाउस वाला जो है, प्राइवेट है, गवर्नमेंट है, जो भी है, उसने आपको बोला कि आपका अनाज यहाँ पे जमा है लेकिन हम इसको बेच नहीं रहे, लंबे टाइम तक रहेगा, जब जरूरत होगी तो देखेंगे, बेचने की बात नहीं है, you are just storing here, लेकिन आपने वहाँ पे जमा किया है तो आपके बदले में उसको कुछ रसीद दी जाएगी। जैसे आपको सोना चांदी जमा करते हो बैंक में तो लॉकर में तो रसीद दी जाती है। रसीद मान लीजिए कि जमा की कि आपने जो यहाँ संपत्ति जो है ग्रेन के फॉर्म में पाँच हज़ार रुपये की जमा की है, पाँच हज़ार रुपये की जमा की है, एक एग्जाम्पल ले लीजिए। ये पाँच हज़ार रुपये का एक जो रसीद मिला, अगर आप इसको नेगोशिएट कर सकें इकोनॉमी में, that means आप इसके बेसिस पे जो है दुकान में जाके सामान खरीद सकें कि देखो मेरा यहाँ पे तो पाँच हज़ार का जमा है, आप जो है इसके बेसिस पे इसको कहीं ट्रेड कर सकें ये रसीद को, आप इसके बेसिस पे कोई लोन ले सकें गवर्नमेंट के बैंक से, तो अगर ऐसी प्रोसेस हो जाएगी तो इसको नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसीट बोलते हैं। वेयर हाउस का रिसीट हो गया, लेकिन अगर उसको लीगैलिटी दे दे कि उसके बेसिस पर उसको कोई लोन मिले, इकोनॉमी में नेगोशिएट करने का मतलब होता है किसी चीज़ का इकोनॉमी में यूज़ हो सके, जैसे आपके करेंसी जैसे होती है उसी तरह से। तो ये रसीद का अगर यूज़ हो पाए तो इसको हम लोग नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट बोलेंगे। तो नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसीट हो गया, ये वेयर हाउस है, इसका रिसीट है, वो नेगोशिएबल है। अगर ये चीज़ कर दी जाए तो आप बोलिए किसान को फायदा होगा कि नहीं फायदा होगा? उसके हाथ में तो कैश नहीं है, अनाज है, अनाज के बदले में ये रसीद मिल गई जो कि नेगोशिएबल हो गई, that is a very good thing. इसी से जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है कि नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसीट्स क्या होते हैं। नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसीट्स जो हैं आपके रजिस्टर्ड वेयर हाउसेस इशू करते हैं। जब आप वहाँ पे जमा करोगे तो गवर्नमेंट जो है ऑब्वियसली जो रजिस्टर्ड होगा उन्हीं को जो है औकात है, नहीं तो आप तो फ्रॉड हो जाएगा ना अंदर। आपने पाँच किलो जमा किया और उसने बोला कि नहीं दस किलो जमा कर दिया है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट बड़ा बन गया या कम दे दिया, फ्रॉड हो गया, कुछ भी बचने के लिए रजिस्टर्ड वेयर हाउसेज बनाए गए हैं। तो वहाँ से जो नेगोशिएबल वे आपको वेयर हाउस रिसीट मिल जाएगी अनाज के बेसिस पे। फार्मर अपने अनाज के बेसिस पे या रसीद के बेसिस पे आप कहें कि बैंक से जाके लोन ले सकता है, बोलेगा कि देखिए मेरी संपत्ति तो वहाँ पे गोडाउन में जमा है वेयर हाउस में, कितनी, पाँच हज़ार की, तो चलिए लोन दीजिए मुझे, दो हज़ार का लोन दीजिए। इसी को बोलते हैं नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसीट्स। इससे क्या होता है कि एक तो ये कि आपका सेल्स पीरियड जो है बढ़ रहा है। मान लीजिए कि आपका कोई पेरिशेबल प्रोडक्ट है ना, है ना, मॉडेस्टली लेकिन पेरिशेबल प्रोडक्ट है जो कि तुरंत नहीं खराब हो जाएगा, छः महीने चलता है, तो आप उसको चाहें तो जब उसकी रेट बढ़ेगी छः महीने बाद तो छः महीने बाद बेच सकते हैं। फल फूल तो बहुत ज़्यादा नहीं कर पाओगे यार, ऐसे भी जो है आपको सीजनल फ्रूट खाने चाहिए तो उनकी बहुत डिमांड नहीं होती, लेकिन चावल तो आप चाहें तो छः महीने बाद भी खा लेना, चावल गेहूँ तो हर दिन खाया जाता है। तो कोई भी अगर मॉडेस्टली मतलब बीच बीच का पेरिशेबल मतलब अगर ख़राब ना हो, सॉरी ख़राब होने लायक हो लेकिन मॉडेस्टली हो, कम सड़े गले, ऐसे प्रोडक्ट को आप क्या उसका जो है सेल्स पीरियड एक्सटेंड कर सकते हैं। आज आपके पास पचास हज़ार किलो है, एक ही बार मार्केट में दे दोगे तो आपको तो एमएसपी पे देना पड़ेगा, है ना। तो आप वेट करो कि नहीं धीरे धीरे देंगे, आज पाँच किलो निकालते हैं, कल पाँच किलो निकालते हैं, परसों दस किलो निकालेंगे, तो आपका जो हार्वेस्टिंग सीजन खत्म हो गया उसके बाद भी आप उसकी सेल करने के लिए एक तो आपको जो है वहाँ पे ऑर्डर मिल रहा है, दूसरा नेगोशिएबल वेयर रिसीट मिल रहा है। इसी से नेगोशिएबल वेयर रिसीट जो आपके होते हैं, नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसीट जो होते हैं, that can avoid distress sale. Distress sale क्या होता है? एक लाख किलो जो है वहाँ पे जब आपने पैदा कर दिया गेहूँ और वहाँ पे मार्केट में हर किसान ने एक लाख पैदा कर दिया, आपकी रेट गिर गई, तो आप जो है गेहूँ वहाँ पे एक रुपये बेच रहे हो, दो रुपये बेच रहे हो, तो नहीं, वो नहीं करना है। देखेंगे पूरे साल का इंतजार करेंगे, जब रेट सही हो जाएगी तो बेचेंगे। तो डिस्ट्रेस सेल नहीं करिएगा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का। और जो है पीक मार्केटिंग सीजन में डिस्ट्रेस सेल होता है ना कि फटफट फटफट सब कुछ बेच-, बेचना है, नहीं, you wait for that, you wait for the rates to go high, थोड़ा मॉडरेट हो जाए तब जाके बेच दीजिएगा, तब तक आप नेगोशिएबल वेयर हाउस रिसीट रख लीजिए। इतनी अच्छी चीज़ है ये।
अब नेक्स्ट टॉपिक है types of storage in India. ये जो फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया है या कोई भी सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन है, तो जो अनाज को स्टोर करती है तो कैसे स्टोर करती है, मुझे बिल्कुल पता नहीं है विजन ने इसको क्यों इंक्लूड किया है, क्योंकि कल को ये पूछेंगे क्या कि अनाज को कैसे स्टोर करते हैं। लेकिन एक कॉमन पर्सन को, चूंकि आप इंडिया के पर्सन हैं, तो आपको एक्चुअली जानना चाहिए कि अनाज की जो स्टोरेज अनाज की यहाँ पे कैसे स्टोर की जाती है। तो चलिए डिफरेंट टाइप के स्ट्रक्चर होंगे, इन्होंने तो इमेज नहीं दिया तो मैं आपको इमेज भी बताऊंगा। सबसे पहले तो कैसे कैसे स्टोर करते हैं। कुछ स्टोरेज स्ट्रक्चर होते हैं अंडरग्राउंड होते हैं, ज़मीन के अंदर जैसे मुर्दे को गाड़ देते हैं, अनाज को भी अंदर गाड़ देते हैं, या फिर धन को भी गाड़ सकते हैं आप ज़मीन के अंदर। दूसरा होता है सरफेस स्टोरेज स्ट्रक्चर, जो कि ज़मीन के अंदर नहीं है। और फिर मान लीजिए कि कोई लार्ज स्केल का स्टोरेज करना होगा तो उसके लिए अलग से आएगा। और फिर जो है आप वेयर हाउसिंग, आपने देखा था ना कितनी बढ़िया स्ट्रक्चर बनी रहती है वेयर हाउसिंग में, तो उस तरह की स्टोरेज भी की जाती है, थोड़े वो महंगे होते हैं। तो सारे स्टोरेज स्ट्रक्चर जो है मैं आपको यहाँ पे कवर कराने वाला हूँ। सबसे पहले बात करते हैं अंडरग्राउंड स्टोरेज स्ट्रक्चर्स की। एक नहीं है, अंडरग्राउंड में डिफरेंट टाइप से हम लोग स्टोर करते हैं। देखिए ये एक रफ स्केच है अंडरग्राउंड स्टोरेज सिस्टम का। ऐसे आप क्या करिए, ग्राउंड के अंदर जो है गड्ढा कर दीजिए, खोद दीजिए। ये ग्राउंड के अंदर हो रहा है, याद रखिएगा ग्राउंड के अंदर हो रहा है, कोई बर्तन नहीं है, है ना। और इसको जो है स्टिक्स वगैरह से कवर कर दीजिए, स्ट्रॉ की लाइनिंग कर दीजिए। और यहाँ पे आप क्या करिए, सीलिंग के लिए काउ डंग वगैरह से प्लास्टर कर दीजिए। काउ डंग में ये प्रॉपर्टी होती है कि वो इन्फेक्शन वगैरह एक्चुअली नहीं आने देता है। तो थोड़े बहुत तो जो है गोबर के यूज हैं, गौमूत्र के यूज हैं, I am talking about गोबर, काउ डंग, ठीक है। तो उसको जो है इससे आप कवर कर दीजिए। तो यहाँ पे बाकी मड एंड सॉइल वगैरह लगा दीजिए और ऐसे स्टोर कर दीजिए। तो इसमें भी इन्फेक्शन एक्चुअली बहुत कम होता है। ये स्ट्रक्चर है आपके पता है किसकी, ये तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की है। और ये आपके food and agriculture organisation UN का है, देख रहे हैं। ग्रेन डाल दीजिए, स्टोन लगा दीजिए, वहाँ थोड़ा जो काउ डंग की बात कम करेंगे, लेकिन हमारा तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो है टी एन ए यू, वो बोलेगा काउ डंग लगा दो, इंडिया है भाई। विकीपीडिया का एक इमेज है, रियल वाला है, वो ऐसा कुछ है, देखिए अंदर इसमें स्टोर कर दिया। तो ये आपके अंडरग्राउंड स्टोरेज होते हैं, बड़ा छोटा हर तरह का हो सकता है। इमेज देख ली तो टेक्स्ट सुनिए। ये डग आउट स्ट्रक्चर होते हैं, मतलब ज़मीन में खोद के जो गड्ढा करके बनाए जाते हैं। और एक जस्ट लाइक वेल, आपने देखा ही इमेज कुएं की तरह दिख रहा है ना, जस्ट लाइक ए वेल। और इसके साइड को जो प्लास्टर करेंगे आप तो नॉर्मल प्लास्टर या चूना पत्थर मत लगा दीजिएगा, काउ डंग लगाइए। तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ने क्या बोला है, फूड एंड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, वो जो आपका तो ऑर्गेनाइजेशन तो विदेशी है, आप देशी काम करिए, गाय का गोबर लगाइए, है ना। ऐसे अगर आप स्टोर करेंगे तो पता है एक्सटर्नल सोर्सेज ऑफ डैमेज नहीं आएंगे, क्योंकि अंदर है गड़ा हुआ, थेफ्ट नहीं होगा। जस्ट लाइक योर जेवर और पैसा जो आप जो है आपके जो है घर में लोग जो गाड़ देते हैं अंदर ज़मीन के, बैंक में बोलते हैं कि नहीं है, बैंक लोकर का क्या भरोसा है, चोरी हो जाए कुछ हो जाए, और दिखाना भी पड़ता है वहाँ पे, नोट करवाना पड़ता है। धन ज़्यादा हो जाए तो आप क्या करते हैं, ज़मीन में गाड़ देते हैं, तो थेफ्ट नहीं होती। रेन और विंड से भी प्रोटेक्टेड रहेगा। वो अलग बात है कि अगर बाढ़ आ गई तो फिर तो सब चला जाएगा, बट विंड से तो पक्का प्रोटेक्टेड रहेगा। रेन भी अगर नॉर्मल रेन है तो उससे प्रोटेक्टेड रहेगा, क्योंकि आपने ऊपर से तो लगा दिया है ना स्ट्रॉज वगैरह सब कुछ कवर कर दिया है।
फिर होता है सरफेस स्टोरेज स्ट्रक्चर्स। इसमें बड़ा बैग में डाल लीजिए, बैग में स्टोरेज कर लीजिए या बल्क में स्टोरेज कर लीजिए, लूज स्टोरेज करिए, जानने की जरूरत नहीं है। सरफेस स्टोरेज में कुछ नहीं है, ग्रेन को लेके या तो आप जो बैग में डाल लीजिए, नहीं तो आप एक काम करिए कि ऐसे बड़ा सा रखिए ग्रेन और ढेर सारा वहाँ पे बिछाइए और उसको ढक वक दीजिए, कुछ आपका भी तरीका है। अब क्या इसमें बताऊँ मैं। अब मान लीजिए कि लार्ज स्केल की स्टोरेज करनी है, अब जो वेल बनाओगे तो कितना करोगे, एक किसान का करोगे, एक घर का करोगे। जब लार्ज स्केल की स्टोरेज हुई, कई मेट्रिक टन है, बहुत ज़्यादा है, है ना, जगह नहीं है, तो हर चीज़ के लिए कुआँ थोड़े खोदेंगे, तो फिर आपको ये करना पड़ेगा कवर एंड प्लिंथ। मतलब कि इसको हम लोग शॉर्ट में, ये इतना इंपॉर्टेंट है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के लिए कि इसको हम लोग कैप स्टोरेज भी बोलते हैं, कवर एंड प्लिंथ। लेकिन नाम भी देखिए कितना बढ़िया बनाया है, कैपिंग कर रहे हैं, कैप स्टोरेज। और लार्ज स्केल के स्टोरेज के लिए हम लोग सिलोज भी यूज़ करते हैं, वो भी बताऊंगा क्या होता है। तो सबसे पहले इमेज देखिए कवर एंड प्लिंथ स्टोरेज की, नाम में भी है कवर एंड प्लिंथ, और आपको देखकर भी लगेगा ये भी कोई एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी इंडिया का उसका इमेज है। आप क्या करिए, अनाज को बोरियों में भर के ऐसे ऐसे जो है टीला बना दीजिए, प्लिंथ बन गया, प्लिंथ बन गया, है ना। और जगह जगह पे जो है उसको आप जो है क्या करिए, यहाँ से कवर कर दीजिए ऊपर से और सबको फिक्स कर दीजिए। यही होता है cover and plinth, just looks like a cap. और दूसरा इमेज देखना चाहें तो ये देखिए, ये भी वही स्ट्रक्चर है, आपको देखिए रियलाइज नहीं हो रहा होगा, लेकिन ये भी जो है ऐसे स्टोर किया हुआ है, राइट, ये भी ऐसे कहीं ना कहीं स्टोर किया हुआ है, ये भी देखिए ऐसे स्टोर किया। लेकिन ये क्या प्रॉब्लम है, यहाँ पे बोला है कि फूड ग्रेन के स्टोरेज की प्रॉब्लम है यहाँ पे। अब देखिए ना, नालों में घुर रहा है पूरा। कवर एंड प्लिंथ करोगे लार्ज स्केल पे तो ये सारी प्रॉब्लम आती हैं। ये हुआ आपका नॉर्मल कवर एंड प्लिंथ, है ना, ये तरीका होता है। चलिए टेक्स्ट पढ़िए। कवर एंड प्लिंथ स्टोरेज और कवर एंड प्लिंथ जिसको कैप स्टोरेज बोल रहा हूँ, ये कॉमनली जो यही यूज़ होता है क्योंकि इकोनॉमिकल है ना, एक प्लास्टिक की शीट में आपने ढेर सारा कवर कर दिया, लेकिन लॉस ऑफ ग्रेन मैंने आपको दिखाया कैसे नाले में गिर रहा है, क्योंकि आपने एक एक जो बॉडी को चौथा अच्छे से स्टोर किया नहीं है, तो विंड डैमेज भी हो सकता है, कवर कल को उड़ जाए, साइड में से तो हवा लग ही रही है, है ना। ये टेम्प्रेरी स्टोरेज स्ट्रक्चर है। आप जो है इसमें क्रॉप को आउटडोर स्टोर कर सकते हो, बड़े बड़े स्टैक बना लीजिए बैग्ड ग्रेन के, और वाटर प्रूफ मटेरियल। अब ऐसा नहीं हो कि आप जो मटेरियल डालें वो प्लास्टिक का ना डालें, घास फूस से ढक दें, तब तो ऐसे ही सब खत्म हो जाएगा। दूसरा होता है सिलोज। सिलोज में क्या होता है बताइए, सिलो का मतलब क्या होता है? सिलोज कुछ ऐसे दिखते हैं, ग्रेन स्टोरेज हो रही है सिलो में, इंडिया मार्ट का ये इमेज है, देखिए ऐसे, ठीक है। अब आप खुद सोचिए कि इसमें अगर डालना होगा इतने बड़े बड़े चीज़ों में तो कैसे डालेंगे। एक कन्वेयर बेल्ट लगा हुआ होता है ना, वो मशीन लगी होती है नीचे से, जो पट्टी जैसी चलती है ना, पट्टी जैसी चलेगी, जैसे कई जगह आपने देखी होगी पट्टी जनरेटर से चलाई जाती है, तो पट्टी पे अनाज रख दो और वो हर जगह जाके जो है उसको ड्रॉप कर देगा। हर की अपनी कैपेसिटी होती है स्टोरेज के हिसाब से, कंपनी के हिसाब से। तो ये हर जगह कन्वेयर बेल्ट लगे हुए हैं, है ना। ऐसा नहीं कि आप इसमें जाके चढ़ के अनाज डाल दोगे, तो बड़ा बड़ा यहाँ से अनाज लीजिए, यहाँ पे एक बेल्ट लगा रहेगा सीढ़ी जैसा, वो उसको यहाँ पे ड्रॉप कर देगा। आप चाहिए तो कुछ जो है क्रेन वगैरह भी लगा लीजिए, आपकी मर्जी है, बट जनरली जो है कन्वेयर बेल्ट यूज़ किया जाता है। सारी जगह देखिए कन्वेयर बेल्ट लगा हुआ है ना, इसी को सिलोज बोलते हैं। इसमें बड़ा अच्छा प्रोटेक्टेड रहता है। सारे तो मुझे स्टील वगैरह के लग रहे हैं, एल्यूमिनियम के होंगे। तो चलिए इसको देखते हैं, इसका भी टेक्स्ट क्या कहता है। सिलोज में दोनों लार्ज स्केल के स्टोरेज के लिए कवर एंड प्लिंथ बहुत खराब टेक्निक है, सिलोज अच्छा है।
इसमें ग्रेन को बल्क में आप क्या करिए, अनलोड करिए, कन्वेयर बेल्ट पे पहले डालिए, फिर वो जाके है जो आपके सिलोज में अनलोड हो जाएगा। ये एक मैकेनिकल ऑपरेशन हुई जिसके लिए आपको इलेक्ट्रिसिटी वगैरह की जरूरत पड़ेगी, जनरेटर की जरूरत पड़ेगी ऑब्वियसली। स्टोरेज स्ट्रक्चर में डाल दीजिए। ईच सिलोज का जो स्टोरेज जनरल जो कैपेसिटी होता है अराउंड पच्चीस हज़ार टन के आसपास होता है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड टन के आसपास होता है। लास्ट वाला वेयर हाउसिंग मैंने आपको इमेज दिखाई थी, बड़ा बढ़िया घर बना होता है प्राइवेट गवर्नमेंट का, बड़ा स्ट्रक्चर बढ़िया बना होता है, अंदर प्यार से स्टोर करते हैं। ये इसीलिए साइंटिफिक स्टोरेज होता है। सबसे बढ़िया वेयर हाउसिंग में डालो, लेकिन वेयर हाउसिंग की कैपेसिटी लिमिटेड है। सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन के पास भी है, स्टेट के अपने वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन होते हैं, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के पास भी वेयर हाउसिंग है, लेकिन एक लिमिटेड कैपेसिटी है ना। तो इसको क्वांटिटी को भी प्रोटेक्ट किया जाता है, क्वालिटी को भी प्रोटेक्ट किया जाता है, लेकिन लिमिटेड कैपेसिटी हमें इसीलिए ये हरकतें करनी पड़ती है। समझे बात को? सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन के पास है, बिल्कुल है। स्टेट वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन भी होते हैं, कई वो ऐसे स्टोर करते हैं वेयर हाउसिंग में, कुछ प्राइवेट वाले भी हो सकते हैं। फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का अपना बहुत सारा वेयर हाउस होता है। वेयर हाउस की तो इमेज दिखा देगी तो फिर रिवाइज करेंगे क्या? वेरी सिंपल, बोरा एकदम देख रहे हैं, टेम्परेचर वगैरह मेंटेन किया हुआ है, ग्रीन जो है प्यार से इसमें रह रहे हैं, यहाँ के लोग भी जो है बड़े अच्छे से वेल ड्रेस्ड हैं, क्योंकि साइंटिफिक मैनेजमेंट हो रहा है ना। जूट बैग में अच्छे से डाल रहे हैं प्यार से, देखिए बाहर से ऐसा दिखता है। आप भी एक वेयर हाउसिंग खुलवा लीजिए, और जो हमारे यूपीएससी पीएससी कॉरिडोर के जितने मेंबर हैं उनको साइंटिफिकली उसमें रखा जाएगा कि किसी और चैनल पे ना चले जाएँ, है ना, और उनका जो है प्रोटेक्शन भी हो। अब नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं seven point two point two PDS reforms. ऐसे तो मैंने आपको पीडीएस रिफॉर्म में शांता कुमार कमेटी वगैरह पढ़ा दिया, लेकिन और भी कुछ छोटे छोटे हैं जैसे one nation one ration card वगैरह रिसेंटली आया है। तो ये सारे पीडीएस रिफॉर्म, कहीं जो है इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट ऑफ सेल, हालांकि ये बताया है, लेकिन चलिए इनको पढ़ लेते हैं। सबसे पहले चलिए पंजाब। पंजाब ने बोला है कि हम जो पीडीएस के सिस्टम में है, एक इना जो किसान जाता है, और सॉरी किसान बोल रहा हूँ, जो ग्रेन को मतलब प्रक्योर करने वाला है, वहाँ से जो खरीदने वाला है अपने कंजम्पशन के लिए, कंजम्पशन की बात होगी ना पीडीएस में, वो तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है जहाँ पे प्रोक्योरमेंट होता है। This is about eating. Let's go to ration की जो दुकान होती है, फेयर प्राइस शॉप जो होता है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम है। अब वहाँ पे राशन कार्ड दिखाते हो, अंगूठा लगाते हो, तरह तरह की हरकतें करते हो, कभी रीड होता है, कभी नहीं रीड होता है, कभी जाली होता है, कुछ गलत लोगों को जाता है, कुछ लोग कवर होने चाहिए वो कवर हो रहे हैं, कुछ नहीं कवर हो रहे हैं, कुछ जो नहीं कवर होने चाहिए तो वो कवर हो रहे हैं, तो तरह तरह की एरर है। तो पंजाब गवर्नमेंट ने क्या शुरू किया कि उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट ऑफ सेल बनाया। इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट ऑफ सेल कैसा दिखता है? ढेर सारे इंस्ट्रूमेंट होते हैं, कंप्यूटर वगैरह लगे रहते हैं, वहाँ पे जो आपका आधार वगैरह दिखाओगे वहाँ से आपको रीड कर लेगा और आपको बता देगा कि आपका कितना मिलना चाहिए, कितना नहीं मिलना चाहिए, उसके हिसाब से आपको वहाँ पे अनाज मिल जाएगा। तो इससे क्या होगा, ऑटोमेशन होगा। एक जो है क्लर्क की जो है लेबर की जो है वहाँ पे आ, कमी पड़ेगी, कमी नहीं बोलिए, ज़रूरत नहीं पड़ेगी बोलिए, तो थोड़ा पैसा भी सेव होगा स्टेट गवर्नमेंट का। तो आप अगर मशीन देखना चाहिए इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट ऑफ सेल तो देख सकते हैं, अदरवाइज जो दुकान वगैरह में जाते हैं आप वहाँ पे कार्ड डाल के परचेज करते हैं, something like that, SIM card लेने जाते हैं, something like that, very easy. ऐसा कुछ दिखता है यहाँ पे आपका जो है आधार वगैरह लगाइए, कंप्यूटर से ऑटोमेटेड होता है। आप जब पीडीएस वाले शॉप का देखेंगे तो इतना आपको हाई फाई नहीं दिखेगा, लेकिन पहले का जो सिस्टम था ऐसा था कुछ, ठीक है, यहाँ रसीद कट रही है, स्लिप बन रहा है, लाइन लग रही है, ऐसे तराजू पे तौला जा रहा है, इतना भी ख़राब नहीं होगा। तो कैसा होगा, थोड़ा ऐसा होगा, है ना। यहाँ पे डालिए, आपका जो है आधार वगैरह का कुछ रीडिंग वगैरह होगी, आपको मिल जाएगा वहाँ से अनाज। ये देख रहे हैं उद्घाटन हो रहा है पंजाब में, पूरा मास्क वगैरह लगा के सारे लोग, मंत्री लोग लाइन में खड़े हो गए हैं एकदम बढ़िया से। यहाँ पे आपका जो है ई पॉस लगा हुआ है, अनाज दे रहे हैं, ये देखिए रीडिंग करवा रहे हैं वहाँ पे। ऐसा ही कुछ होता है। हालांकि मैंने तो आपको आधार, जैम, ट्रिनिटी और जो दूसरा जो पढ़ाया था बापू सिस्टम इकोनॉमिक सर्वे के थ्रू, वो सारा कवर कराया। बट एनीवे अब उस चीज़ को आप रिवाइज करें पिछले वीडियो में। चलिए पंजाब में चलते हैं। तो पंजाब में जो electronic point of sale, point of sale जहाँ पे बिक्री हो रही है, चूंकि इलेक्ट्रॉनिक है तो इलेक्ट्रॉनिक पॉस हो गया ना। यहाँ पे जो बेनिफिशियरीज हैं, जस्ट जाइए वहाँ पे अपना फिंगरप्रिंट लगाइए, आधार इनेबल्ड पॉस है तो फिंगरप्रिंट होता है आधार में, आपका बायोमेट्रिक डेटा होता है, उसके अलावा आपका जो है, आ, जो आँख का रीडिंग भी होता है, रेटिना का रीडिंग भी होता है, तो वहाँ पे आप कराइए, फेशियल डेटा भी होता है, है ना, तो वहाँ पे रीडिंग कराइए, उंगली डालिए और आपको जो है वहाँ पे राशन कार्ड दिखाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। सिंपली आपको वहाँ से अनाज दे दिया जाएगा, क्योंकि आपकी जो है उंगली आपने वहाँ पे डाल दी है। और सुनिए, ऐसा है कि, कि पंजाब ने सबसे पहले शुरुआत किया? नो, ऐसा है कि Andhra Pradesh was the first state to adopt automation of PDS, है ना। इसके बाद जो है पूरे नेशन में बोला गया गवर्नमेंट के द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कि यार आंध्र प्रदेश जैसा आप लोग भी तो करिए ना, आंध्र प्रदेश रेड्डी जी, है ना, रेड्डी जी ने बोला कि चलिए यहाँ पे हम लोग शुरू कर रहे हैं, तो कंट्री में हमें जो है सेंट्रल गवर्नमेंट को ये समझ में आया कि सारी जगह अगर यही करें तो थोड़ा जो है लीकेज वगैरह कम होगा, लोगों को भी सुविधा होगी, और सेंट्रल गवर्नमेंट तो आधार को बढ़ावा ही देना चाहती है, तो सारे गवर्नमेंट को डायरेक्टिव दिया था, तो अभी पंजाब वाले ने कर लिया है ये। Now revise what is PDS. Public distribution system facilitate supply of food grains. Supply हो रही फूड ग्रेन की गरीब लोगों को, है ना, और कुछ एसेंशियल कमोडिटीज़ को। क्या बताया था आपको? गेहूं, चावल, केरोसिन मेनली पुअर लोगों को कहाँ से मिलता है? फेयर प्राइस शॉप से मिलता है। किस प्राइस पे? सब्सिडाइज प्राइस पे। तभी तो सब्सिडाइज प्राइस पे, तभी तो गवर्नमेंट की फूड सब्सिडी कैसे बनती है? प्रोक्योरमेंट में जितना कॉस्ट हुआ और बेचने में जितना मुनाफा हुआ, दोनों के बीच का डिफरेंस, सब्सिडाइज प्राइस पे दे रहे हो तो आपको लॉस हो रहा है, तो वही होता है फूड सब्सिडी। ऑपरेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है कि कितना अलोकेट किया जाए किस स्टेट में, including allocation within state, sorry, किस स्टेट में कितना किया जाए, ये तो एफसीआई देख रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट देख रही है। लेकिन स्टेट में जाने के बाद किस डिस्ट्रिक्ट में कितना दें, किस लोग को कितना दें, किस फेयर प्राइस शॉप में कितना जाए, बेनिफिशियरी को आइडेंटिफाई करना कि कौन उसके लिए एलिजिबल है, राशन कार्ड को इशू करना, ये सारे काम हैं जो आपकी जो है distribution and supervision of food grains through fair price system rest with state. जब मैंने आपको फंक्शन बताए थे कि स्टेट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी और यूनियन गवर्नमेंट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो वहाँ आपको बताया था एक बार स्टेट में जब चला गया फूड ग्रेन, उसके बाद कहाँ किसको कितना देना है, कौन से बेनिफिशियरी को देना है, राशन कार्ड किस कलर का हो, कैसा हो, किसका नाम उसमें आए, फूड ग्रेन का जो है थोड़ा सुपरविजन भी करना सही जा रहा है कि नहीं जा रहा है, फेयर प्राइस शॉप जो है बेईमानी कर रहा है कि नहीं कर रहा, ये सारे काम जो है आपके स्टेट गवर्नमेंट के होते हैं। और आपको पहले बताया ना मैंने कि पहले आपके गवर्नमेंट में टू फोकस, फर्दर फोकस पहले क्या था, आरडीपीएस था, अब क्या आ गया था, targeted public distribution system TDPS 1997, target करके देना है।
प्लीज़ वो मैं सारा जो है आपको आरपीडीएस और जो है टीडीपीएस ये सब एक्सप्लेन नहीं कर रहा, पिछले लेक्चर में पूरा कवर कराया, मैं बार बार रिवाज आपको रिमाइंडर दे दे रहा हूँ। मुझे बहुत मन है कि मैं फिर से एक्सप्लेन कर दूँ, लेकिन पिछला लेक्चर प्लीज़ देख लीजिएगा। तो मैं बार बार अब ये नहीं बोलूँगा कि पिछले लेक्चर में हो गया है, मुझे भी बुरा लगता है बोलने में, क्या रिपीट कर रहा हूँ एक ही चीज़। तो plan a scheme on end to end computerization of TDPS operation is being run. तो जो आपका टीडीपीएस सिस्टम तो चल रहा है, लेकिन अब उसमें कंप्यूटराइजेशन कंप्यूटराइजेशन लेने की बात आ रही है, हो रही है। तो ये कंप्यूटराइजेशन की जो बात थी एक्चुअली आपके ट्वेल्थ ईयर प्लान में ही थी। उसको आपके सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला कि चलो अब तो प्लान नहीं है, आपको पता है ट्वेल्थ ईयर प्लान वगैरह नहीं है, अब तो नीति आयोग आ गया, तो उसको एक्सटेंड कर दिया इस प्लान को। प्लान स्कीम था एक एंड टू एंड कंप्यूटराइजेशन करिए, एफसीआई से लेके पूरा जो है एक इंसान को जो आपको मिल रहा है अनाज पीडीएस में, सारा कंप्यूटराइज कर दीजिए ताकि लीकेज ना हो पाए। ये टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को भी थोड़ा और रिफॉर्म करने के लिए लाया गया था। ये आपके सारे स्टेट गवर्नमेंट में और जो आपके यूनियन टेरिटरीज में with the help of central government चल रहा था, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट एफसीआई देखेगी, नीचे तो स्टेट और यूटीज देखेंगी। तो ये ट्वेल्थ ईयर प्लान में आया था। इस स्कीम की वैलिडिटी तो 2017 में खत्म हो जाती, तो गवर्नमेंट ने इसको बोला कि मार्च 2020 तक हम इसको बढ़ा रहे हैं। अब ये जब PT365 बना था तब की बात है, ये ऑब्वियसली पूरा अभी नहीं हुआ। तो टीडीपीएस में एंड टू एंड कंप्यूटराइजेशन का प्लान स्कीम जो है, जो कि ट्वेल्थ ईयर प्लान से आया था, उसको अभी भी एक्सटेंड ही किया जा रहा है। तो क्या करते हैं आप इसमें, पहले तो आपका जो राशन कार्ड है उसको डिजिटलाइजेशन कर दीजिए, बेनिफिशियरी का डेटा जो है डिजिटल कर दीजिए, जो पंजाब ने किया है ई पॉस लगाया वो कर दीजिए, ऑटोमेट कर दीजिए ताकि कोई लीकेज ना हो, सही आदमी को सही अनाज मिले। आधार की सीडिंग करिए ई पॉस में, आधार का जो इलेक्ट्रॉनिक जो आपका पॉइंट ऑफ सेल है वो आधार को रीड कर पाए, लोगों का बायोमेट्रिक डेटा, अंगूठे का निशान, समझे। तो चलिए इसी में एक और कुछ रिफॉर्म आए पीडीएस के जो रिसेंटली मैंने आपको न्यूज़ में बोला था। पहला एक बहुत इंपॉर्टेंट है, one nation one ration card initiative. अब हर स्टेट गवर्नमेंट को मैंने बोला स्टेट गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो राशन कार्ड ऑर्डर करे, लेकिन मान लीजिए कि आप जो हैं गरीब हैं, अब बिहार से आप चले गए पंजाब में मजदूरी करने, तो आप क्या एक एक अनाज वो 35 किलो अनाज लेने हैं, क्या आप अपने बिहार जाएंगे, पटना जाएंगे ट्रेन पकड़ के? नहीं ना, लेकिन आपको अनाज की ज़रूरत तो पड़ेगी। तो आपके सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये बोला है कि ये स्टेट गवर्नमेंट अलग अलग जो राशन कार्ड इशू कर रहे हैं ठीक है, तो लेकिन उसकी एलिजिबिलिटी तो उसी स्टेट में होती है। अब से जो राशन कार्ड बनाए जाने हैं वो ऐसे बनाए जाने हैं कि उनकी एलिजिबिलिटी जो है, उनका जो वैलिडिटी है वो पूरे नेशन में होता है। तो कोई गरीब किसान, कोई गरीब आदमी पंजाब भी माइग्रेट कर जाए बिहार से, तो पंजाब में जो फेयर प्राइस शॉप है वहाँ से भी उसको जितना एलिजिबल है उतना अनाज मिल सके। यही है one nation one ration card initiative, गरीबों के लिए है यार। सेंटर ने इसके लिए जो है डिजाइन कर दिया एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट राशन कार्ड का, पूरे सारे जो है आपके स्टेट और यूनियन टेरिटरी में एक स्टैंडर्ड फॉर्म का एक कलर का जो है राशन कार्ड आएगा, है ना। स्टेट गवर्नमेंट को बोला है कि आगे से जो आप इशू करेंगे राशन कार्ड ना, फ्रेश राशन कार्ड, तो यही जो है आप फॉलो करिएगा और डिजिटलाइजेशन भी कर लीजिए ताकि लोगों को सुविधा हो, हर जगह वो अनाज ले पाएँ।
इस जब आपका नया राशन कार्ड आ जाएगा तो आप क्या करोगे, one nation one ration card launch कर दोगे। तो यही आपके जो है जून 2020 में लॉन्च हो गया, लॉन्च हो गया। ये पहले का PT365 है, लेकिन जून 2020 में ये लॉन्च हो गया। तो ministry of consumer affairs public, uh, food and public distribution जो है क्या कर रहा है इसके लिए, integrate 12 states on a single portability system. ये उस टाइम के पहले की न्यूज़ है, फरवरी के पहले की। उस टाइम पे 12 स्टेट को एक सिंगल पोर्टेबिलिटी सिस्टम पर लेकर आया, मतलब पूरा जो है सबको इंटरकनेक्टेड रखना वेब के फॉर्म में, इंटरनेट के फॉर्म में। तो सिंगल पोर्टेबिलिटी प्लेटफॉर्म जो लेकर आया उसको बोलेंगे public distribution system network. Public distribution system तो आपका ये मैकेनिज्म हो गया जिससे आप गरीब लोगों को जो है अनाज देते हो। अब उसके सारे 12 स्टेट, और अब तो मान ली-, मान लीजिए कि सारे स्टेट जितने भी हैं इंडिया के, पता नहीं कितने, 28 29, सारे स्टेट में अगर आप इस चीज़ को इंटीग्रेट कर दोगे तो क्या हो जाएगा, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पीडीएस हो गया, लास्ट में नेटवर्क लगा दीजिए। तो कोई कल एग्जाम में पूछ दे कि what is PDS, तो कंफ्यूज मत हो जाइएगा। आपके नॉर्मल पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को पूरा जो है डिजिटली इंटीग्रेट किया जा रहा है, नेटवर्किंग कराई जा रही है, ताकि one nation one ration card scheme जो सक्सेसफुल हो। तो इसी को बोलते हैं पीडीएसएन। बेनिफिशियरी जो है, जो भी नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट में कवर होता है, अपना subsidised food, food fair price shop किसी भी स्टेट से जाकर ले ले। पहले 12 स्टेट आए थे, अब बाकी सारे स्टेट भी इसमें अमलगमेट किए जा रहे हैं क्योंकि इसको जून में लॉन्च कर दिया गया है। तो टिल now क्या सिचुएशन थी? अभी ये सिचुएशन थी कि जिस स्टेट का राशन कार्ड होता है वो वहीं के राशन शॉप या बोलें कि फेयर प्राइस शॉप पे वैलिड होता था। मतलब बिहार के हो तो बिहार के किसी भी जगह पे चले जाओ, वहीं तक वैलिडिटी होती थी, state alone, issuing state alone. Now it will be valid throughout India in every state. Second है integrated management of public distribution system. What is that? इस स्कीम का मेन ऑब्जेक्टिव है इंट्रोड्यूस करना nation wide portability of ration card holder. वही जो है one nation one ration card scheme, उसी के पहले थोड़ा पोर्टेबिलिटी भी तो इनेबल करना पड़ेगा। The main objective क्या है स्कीम का? To introduce nation wide portability of ration card. जैसे आपकी सिम कार्ड की पोर्टेबिलिटी आ गई, अब तो रोमिंग नहीं लगता ना, तो उसी तरह आपका राशन कार्ड का भी पोर्टेबिलिटी होना चाहिए। ये सारे लोग जो हैं फूड सिक्योरिटी एक्ट के जो अंदर कवर होते हैं 2013 के अंदर, one nation one ration card scheme का ही ये भी प्लान है, integrated management of public distribution system. एक तो आपने उसकी नेटवर्किंग कर दी, वो की आपने पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की नेटवर्किंग, अब इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट भी करना पड़ेगा पूरे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का। It enables the migratory ration card beneficiaries, वही जो पंजाब गया है बिहार का मजदूर, to lift their entitled food grains from any fair price shop of their choice in the country by using their existing ration card in the home state or union territories after biometric authentication on electronic point of sale device installed at FPS. आपको समझ में आया क्या हो रहा है? अभी तो स्टेट गवर्नमेंट को बोला कि अब इशू करो एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में, लेकिन जिसका पहले वाला उसका क्या करोगे? उसके लिए integrated management of public distribution system, ये माइग्रेशन का जो है पोर्टेबिलिटी को अलाउ करेगा, बिहार वाला पंजाब में चलेगा। और जो नया इशू होगा वो तो ऐसा ही इशू होगा कि उसमें ऑलरेडी इनेबल्ड रहेगा कि किसी भी स्टेट में यूज़ कर लो। तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम नेटवर्क जो बना रहे थे वो बना रहे थे नए राशन कार्ड जो इशू होंगे उसके लिए।
अब जिसके इशू हो गए उसके लिए integrated management of public distribution system, दोनों चीज़ें मिलती जुलती हैं, आपको ज़्यादा इसमें याद रखने की जरूरत है नहीं। आप one nation one ration card इतना समझ गए, इतना काफ़ी है मेरे लिए। नेक्स्ट टॉपिक पे चलिए आइए, excess buffer stock. Why excess buffer stock? Buffer stock तो एफसीआई बना ही रही है, अब एक्सेस की क्या जरूरत है? फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का जो सेंट्रल पूल है उसमें सिक्स ईयर का हाई हो गया, बहुत ज़्यादा अनाज जमा हो गया है ना। तो गवर्नमेंट प्लान कर रहा है कि उसको एलोकेट करे बिलो पॉवर्टी लाइन को। ऐसा नहीं कि एक्सेस बनाना है, ऑलरेडी एक्सेस हो गया, जितना स्टोर करना था उससे काफ़ी ज़्यादा हो गया और छः साल का सबसे हाई स्टोरेज हो गया। अच्छा खासा मानसून हुआ था, चावल गेहूँ पैदा हुआ है, बहुत जमा हो गया। तो गवर्नमेंट क्या सोच रही है कि जो बिलो पॉवर्टी फैमिलीज़ को जितना देते थे थोड़ा उसको इंक्रीज कर देते हैं, सड़ने गलने से अच्छा है कि लोगों की भूख मिट जाए। क्यों हुआ था ज़्यादा? कि over supply of food grain. अब ये क्या रीजन है? ऑब्वियसली ओवर सप्लाई हुई फूड ग्रेन की तभी हुई होगी, लेकिन एक प्रॉब्लम के कारण भी हुआ था, कोऑर्डिनेशन का प्रॉब्लम है। आपने अनाज जमा कर लिया, आपको एमएसपी पे आपको पता ही ओपन एंडेड आपने प्रोक्योरमेंट कर ली, ढेर सारा जमा कर लिया, निगल तो लिया आपने बहुत ज़्यादा, लेकिन उगलने की आपकी ताकत थी नहीं, कोऑर्डिनेशन नहीं हो पाया, स्टेट गवर्नमेंट को दे नहीं पाया, स्टेट गवर्नमेंट उसको जो है फेयर प्राइस शॉप पे पहुंचाने के लिए कैपेबल नहीं थी। और एक तो मेन रीजन यही है, ओपन एंडेड प्रोक्योरमेंट है, नो ऑटोमेटिक लिक्विडेशन रूल है। ये रूल नहीं है कि आपका कल को अगर मान लीजिए कि ग्रेन का ज़्यादा स्टोरेज हो गया तो सिंपली उसको जो है आपका फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया अपने हिसाब से लिक्विडेशन कर दे, उसको ओपन मार्केट में फट से बेच दे। ऑटोमेटिक नहीं है वो प्रोसेस, आपको अप्रूवल लेनी पड़ेगी। तो बफर, एक्सेस बफर स्टॉक हो गया है तो उसके लिए गवर्नमेंट सोच रही है कि छः साल में ज़्यादा हो गया तो थोड़े ज़्यादा लोगों को कवर किया जाए, सबकी भूख मिटाई जाए, यही है और कुछ नहीं है। एक्सेस बफर स्टॉक हो गया, इतना समझ लीजिए, है ना। अब नेक्स्ट है प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट सिस्टम। मान लीजिए किसी किसान को जो है सही से एक प्राइस नहीं मिला तो प्राइस डेफिशिएंसी हो गई। अगर मैं उसको क्या करूं कि उसका प्रोक्योरमेंट करने की जगह उसको जितना भी लॉस हो रहा है वो उतना लॉस चुका दूं, तो इसी को बोलते हैं प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट सिस्टम। अब ये सिस्टम कुछ स्टेट ने डेवलप किया, फिर बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट भी लेकर आ गई कि हम भी करेंगे, तो हम कुछ स्टेट का भी इसमें इंट्रोडक्शन ले लेंगे कि उन लोगों ने क्या किया था, फिर सेंट्रल गवर्नमेंट को भी देखेंगे कि सेंट्रल गवर्नमेंट कैसे कर रही है। तो पहले तो ये सोचिए, सुनिए कि न्यूज़ क्यों आई। ऐसा नहीं था कि प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट सिस्टम आज से ही थी, इसके पहले दो तीन स्टेट में इंट्रोड्यूस हो गई थी। लेकिन हरियाणा ने यही बोल, हरियाणा ने ये बोला कि हमारा एक जो प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट सिस्टम जो है, जिसमें हम लोग जितना भी किसान को लॉस होता है, प्राइस डेफिशिएंसी होती है, वो अलग से कैश में दे देते हैं, तो उसके लिए हरियाणा गवर्नमेंट चला रही थी भावांतर, भाव, भाव है, भाव समझते हो ना आप, कितने भाव दिए, रेट, भावांतर भरपाई योजना। भावांतर भुगतान नहीं बोल रहा हूँ, I am calling the Haryana government scheme भावांतर भरपाई योजना। जितना लॉस हुआ आपको भाव के अंतर होने के कारण उसको भरपाई कंपनसेट करेंगे। ये पहले भी करते थे, लेकिन स्कीम की बहुत पॉपुलैरिटी हुई तो आजकल तो पॉपुलिस्ट गवर्नमेंट है, हर जगह। तो उन्होंने बोला कि इसमें और कुछ क्रॉप को कवर कर लेते हैं, किसानों को और मज़ा आएगा, ताकि किसान को एक फेयर प्राइस मिल सके उसके प्रोड्यूस की। और थोड़ा जो है अलग अलग क्रॉप पे दोगे, गेहूँ चावल छोड़ के थोड़ा जो क्रॉपिंग को डाइवर्सिफाई भी करेगा, डाइवर्सिफाई करेगा तो उसकी सॉइल की जो न्यूट्रिशन क्वालिटी बढ़ेगी, डाइवर्सिफाई करेगा तो लोगों को अनाज मिलेगा तो हो सकता है कि प्रोटीन वगैरह ज़्यादा मिले, एक जो है बैलेंस डाइट मिलेगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉप को कवर करें तो आप ज़्यादा अच्छा है, ताकि डाइवर्सिफिकेशन होगा आपके एग्रीकल्चर और क्रॉपिंग का। As I already told you, this भावांतर भरपाई योजना is also a type of price deficiency payment system only. ये हरियाणा गवर्नमेंट का प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट है। इसमें फार्मर के रिस्क को कम किया जाता है अगर वो एमएसपी पे मान लीजिए एक रुपये दो रुपये में बेच रहा है। हरियाणा गवर्नमेंट बोलती है कि don't worry, we will do the भावांतर भरपाई, ठीक है। अच्छा, लेकिन इसमें ये है कि ये वेजिटेबल्स के लिए है ना, वेजिटेबल के लिए, क्योंकि वेजिटेबल जल्दी सड़ जाते हैं, तो गवर्नमेंट ने उनको बोला कि नहीं आप जो है हम आपके भरपाई करेंगे, आप बेच दो मार्केट में तो कोई दिक्कत नहीं है। मान लीजिए लो प्राइस मिल रही है वेजिटेबल्स की मार्केट में, तो हम उनको एक प्रोटेक्टेड प्राइस दे देंगे, हम आपको उतना कैश दे देंगे। तो this is भावांतर भरपाई योजना ऑफ हरियाणा गवर्नमेंट, उसमें और ज़्यादा क्रॉप लाए गए हैं। अच्छा, ये वेजिटेबल्स के लिए है ना, ये क्रॉपिंग सब सारी चीज़ों के लिए देनी चाहिए यार। Under price deficiency payment, farmers are proposed to be compensated for the difference between the government announced minimum support price for selected crops and the actual market price. समझ गए आप? गवर्नमेंट ने मान लीजिए कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस कुछ अनाउंस किया, ठीक है। अब फार्मर जो है किसी कारण से उसको एमएसपी पे प्रोक्योरमेंट नहीं करवा पाया, अब मार्केट में उसकी प्राइस जो है कम हो गई, तो मार्केट में प्राइस कम हो गई, लेकिन गवर्नमेंट ने तो बोला था ओपन एंडेड, हमने तो बोला था कि एमएसपी पे करेंगे। अब फार्मर किसी कारण से उसको नहीं पहुंचा पाया एफसीआई के आसपास, प्रोक्योरमेंट नहीं हो पाई, तो उसने तो लॉस सह लिया। तो जो लॉस उसने एमएसपी के हिसाब से सहा है मार्केट प्राइस में, मार्केट प्राइस उसका कम हो गया, तो वही जो डिफरेंस है मिनिमम सपोर्ट प्राइस और मार्केट प्राइस के बीच में, वो हरियाणा गवर्नमेंट पे कर देगी कि चलो कोई बात नहीं, तुम एफसीआई नहीं जा पाए, एमएसपी नहीं मिल पाया, मार्केट में तुम्हें सस्ता में बेचना पड़ा, जो भी लॉस हुआ हम तुम्हें दे देंगे क्योंकि हमारी जिम्मेदारी थी। लेकिन सेलेक्ट क्रॉप्स होते हैं, हर किसी पे नहीं देते, तो उसी को बढ़ा रहे हैं। अब आपकी जो सेंट्रल गवर्नमेंट उसने बोला कि अच्छा पहले ये देख लीजिए कि कुछ और स्टेट्स में भी है ये भावांतर भरपाई आपके हरियाणा में है, और जो भावांतर भुगतान योजना में है आपके मध्य प्रदेश में है। यहाँ पे जो है मिल्क फार्मर्स के लिए एक अलग से योजना है कर्नाटक में। मिल्क फार्मर को अगर कर्नाटक में लॉस हो जाए तो उनको भरपाई की जाती है, है ना। बाकी आपका भावांतर भुगतान योजना मध्य प्रदेश में है। चलिए सेंट्रल गवर्नमेंट का क्या, सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कीम आप जानते हैं PM Asha. What is the full form? प्रधानमंत्री अन्नदाता। अन्नदाता कौन होता है? किसान होता है। आय, आय मतलब इनकम होता है, संरक्षण मतलब प्रोटेक्शन होता है, अभियान मतलब कैंपेन होता है, समझे। प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान पीएम आशा। आशा लगी रहे किसान को कि उसका जो है क्रॉप वगैरह बिके तो उसके आय की इनकम की प्रोटेक्शन हो, ये कैंपेनिंग है।
ये जो पूरा पीएम आशा है, पीएम आशा का एक component price deficiency payment scheme भी है, just like your Haryana government, just like your Karnataka government, just like your Madhya Pradesh government. PM Asha का एक जो कंपोनेंट है, और भी है पीएम आशा पूरा पढ़ना तो आशीष सर का एग्रीकल्चर का Government Scheme कर लीजिए, मैं यहाँ पे नहीं पढ़ा रहा। तो पीएम आशा का एक component price deficiency payment scheme भी है, और अदर कंपोनेंट क्या है, price support scheme and pilot of private procurement and stockist scheme. आप समझ रहे हैं, पीएम आशा के तीन कंपोनेंट हो गए किसानों के इनकम को सिक्योर करने के लिए। उस तीन कंपोनेंट में एक है price deficiency payment system, simply हम इसको पीडीपीएस भी बोलते हैं। दूसरा जो दो है वो है प्राइस सपोर्ट स्कीम, इसमें भी प्राइस का सपोर्ट करते हैं। तीसरा एक पायलट लेवल का एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है पीएम आशा में, फुल फ्लेज्ड नहीं है, pilot of private procurement and stockist scheme. ये क्या है, गवर्नमेंट नहीं कर रही है यहाँ पे प्रोक्योरमेंट, प्राइवेट का इंसान प्रोक्योरमेंट करेगा और उसको एसेंशियल कमोडिटीज में जो है थोड़ा रिलैक्सेशन दी जाएगी, वो उसका स्टॉकिंग करेगा। ऑब्वियसली प्राइवेट वाला अगर बहुत ज़्यादा स्टॉकिंग करने लगे तो उस पर एसेंशियल कमोडिटीज लग जाएगा। गवर्नमेंट ने बोला कि नहीं, पीएम आशा में हम पायलट लेवल पे ये एक्सपेरिमेंट भी कर रहे हैं कि कोई प्राइवेट कंपनी है, अगर वो भी हमारी जगह पे प्राइवेट प्रोक्योरमेंट कर दे ढेर सारी, है ना, और उसको स्टॉकिंग करने को हम अलाउ करेंगे, एसेंशियल कमोडिटी से छोड़ देंगे, तो किसानों को वहाँ भी थोड़ा अपना सामान जो है बेचने की मंजूरी मिलेगी। तो ये पीपीएसएस जो है ये पायलट बेसिस पे चल रहा था, है ना। Private procurement and stockist scheme जो है वो भी पीएम आशा का ही पार्ट है, पीपीएसएस, वो प्राइवेट बेसिस पे चल रहा था, याद रखिएगा। बाकी दो जो हैं आपके प्राइस सपोर्ट स्कीम है और एक आपका वही हो गया प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट सिस्टम। ये जो प्राइस डेफिशिएंसी पेमेंट सिस्टम है, this is just like भावांतर भरपाई, भावांतर भुगतान एंड अदरवाइज कर्नाटका में जो मिल्क फार्मर के लिए किया जा रहा है, समझ गए। इसके साथ जो है आपका खत्म हो गया यहाँ पे ये टॉपिक। अब नेक्स्ट हम लोग देखेंगे market intelligence and early warning system portal, ये क्या है। So next topic is 7.2.3 market intelligence and early warning system portal. Intelligence, जासूसी करेंगे मार्केट में, just like your, uh, Firoz Shah and all, जैसे दिल्ली सल्तनत में करते थे। हाँ, something similar like that. Early warning system, disaster से बचाना है। बताता हूँ होता क्या है। एग्रीकल्चर में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। एग्रीकल्चर में क्या करता है फार्मर, क्या देखता है कि वो इसी हिसाब से प्रोड्यूस करेगा जिस हिसाब से मार्केट में किसी क्रॉप की रेट होगी, तो बहुत अच्छी बात है, रेट होगी उसके हिसाब से प्रोड्यूस करेगा। लेकिन एक एग्रीकल्चर ऐसा सेक्टर है, इसमें सॉविंग सीजन बढ़ा, हार्वेस्ट सीजन बढ़ा, जब तक किसान को इन्फॉर्मेशन मिलती है कि ये वाली चीज़ की जो है बहुत ज़्यादा कीमत है तो उसको ज़्यादा, मान लीजिए कि दाल की कीमत बहुत ज़्यादा हो गई, ठीक है, तो किसान क्या करेगा, नेक्स्ट सीजन में दाल की सॉविंग करेगा, लेकिन दाल की कीमत ज़्यादा होगी आज और उसकी सॉविंग का हार्वेस्ट वगैरह आएगा बहुत बाद।
तब तक क्या होता है, एक कॉबवेब फेनोमेनन होती है। तब तक जो है इस डिले के कारण आप ओवर सप्लाई कर दोगे बाद में। आपने जो इंटेलिजेंस लिया, जो मार्केट के प्राइस पे जिसने आपने जिस पे डिपेंड किया, वो पिछले सीजन का था यार, आपने उस पर डिपेंड करके ओवर प्रोडक्शन कर दी। आपको पहले जो है रेट कम मिल रहा था, फिर से रेट कम मिल रहा है, आप जो पूरे लूप में फंसे रह जाते हो। इसी को बोलते हैं कॉबवेब। अब जब यहाँ ये यहाँ पे पढ़ोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। मैं ब्रिटानिका से पूरा रीड कर रहा हूँ और आपको यहाँ से एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो आपको ये चीज़ जो है समझ में आ जाएगी। ये देखिए, ये पहले तो इकोनॉमिक्स का एक टर्म है कॉब वेब साइकिल। इसमें क्या होता है, फ्लक्चुएशंस होते हैं मार्केट में, उसमें क्वांटिटी जो सप्लाई की जाती है प्रोड्यूसर के द्वारा वो डिपेंड करती है प्राइसेस पर, लेकिन प्रीवियस प्रोडक्शन के पीरियड पे डिले होके, है ना। इसमें क्या होता है, ऐसी इंडस्ट्री जहां पे प्रोडक्शन और प्राइसेस को समझने के बीच में, मतलब डिसीजन लेना है कि कितना प्रोड्यूस करना है और उसके लिए जो हम प्राइसेस देख रहे हैं, जो प्राइसेस हम देख रहे हैं और जो डिसीजन हम ले रहे हैं, उसके बीच में एक लार्ज अगर टाइम हो जाए तो ऐसी गलती हो जाती है। अब बताइए, जो किसान ने आज डिसीजन लिया प्राइस के हिसाब से कि यहाँ पे दाल की कीमत सौ रुपये है, चलो दाल लगाते हैं सौ रुपये है, उसके हिसाब से उसने तीन महीने बाद मान लीजिए कि सॉविंग की, अब उसकी फसल चली वहाँ पे चार महीने, फिर उसकी हार्वेस्टिंग की, मार्केट किया, पूरा एक साल लग गया। अब बताइए क्या ये रिलायबल है सौ रुपये? एक साल का पीरियड हो गया। अब उसने क्या किया, जोश में आके ओवर प्रोडक्शन कर लिया कि हम तो सौ रुपये के हिसाब से बेचेंगे। जैसे ही ओवर प्रोडक्शन किया उसकी प्राइस जो है गिर गई। अब गिर गई तो वो क्या करेगा, फिर गिरी हुई प्राइस के हिसाब से तो दाल नहीं लगाएगा, है ना। अब दाल नहीं लगाएगा तो दाल की प्राइस बढ़ जाएगी और वो तो कुछ और लगा बैठा। अब नेक्स्ट सीजन में वो लगाने जाएगा तो देखेगा कि दाल तो यहाँ पे जो दाल की प्राइस घट गई थी, तो क्योंकि ओवर सप्लाई हो गया था, तो वो जब लगाने जाएगा तो दाल कम लगाएगा। अब दाल कम लगाएगा तो फिर वहाँ पे वो रियलाइज़ करेगा कि यार दाल की प्राइस तो फिर से बढ़ गई, फिर अगले सीजन में वो जो है दाल लगाने जाएगा। तो ये फेनोमेनन जो है लूप बन जाता है। आपके डिसीजन इतने देर से होते हैं सीजन से, क्योंकि कहीं भी कोई भी ऐसी इंडस्ट्री जहाँ पे प्राइस को समझना और उसके बेसिस पे डिसीजन लेना और फाइनली आपका सामान का मार्केट में आना, दोनों के बीच में अगर बहुत लैग हो जाए तो कॉब वेब फेनोमेनन हो जाता है। तो ज़रूरत है कि आप मार्केट की प्राइस को सही से जल्दी से समझें। इसीलिए गवर्नमेंट ने ये जो है प्राइस के लिए एक इंटेलिजेंस वाला स्कीम निकाला है कि हम जल्दी से समझ पाएँ और किसानों को बता पाएँ कि क्या लगाओगे तो अच्छा होगा। तो ये जनरली एग्रीकल्चर में होता है, क्योंकि डिसीजन जो लेते हैं एग्रीकल्चर में कि क्या प्रोड्यूस करना है अपकमिंग ईयर में, वो हमारे प्रीवियस ईयर के जो एग्रीकल्चर प्राइस पे डिपेंड करता है। चलिए एक एग्जाम्पल ले लेंगे तो आपको पूरा जो है ये चिट्ठा समझ में आ जाएगा। देखिए एग्जाम्पल क्या है, मक्के की बात कर रहे हैं। If corn prices are particularly high in a given year, मान लीजिए पंजाब के किसानों को जो है पता चला कि आज के महीने में, कोई एग्जाम्पल ले लीजिए, जून के महीने में कॉर्न की प्राइसेस बहुत हाई हैं यार, पाँच हज़ार रुपये जो है आपका मक्का जो है भुट्टा बिक रहा है। तो सारे आपके पंजाब के फार्मर क्या करेंगे, जब नेक्स्ट सीजन जाएंगे गेहूं चावल सब कुछ छोड़ के कॉर्न लगाएंगे, कॉर्न लगाएंगे, उनको लगेगा कि हाई प्राइसेस मिलेगी।
लेकिन होगा क्या कि वो हाई प्राइसेस के चक्कर में उनका तो इन्फॉर्मेशन पिछले साल का था, कॉर्न जब तक मार्केट में आएगा तब तक उसकी प्राइसेस फ्लक्चुएट हो सकती हैं, कम हो सकती हैं। ये क्या करेगा, ढेर सारा कॉर्न पैदा कर देगा, इंक्रीज सप्लाई हो गई और उसके लोअर प्राइसेज होंगे। फिर नेक्स्ट में वो देखेगा कि कॉर्न का यार कम है यहाँ पे प्राइस, तो चलो गेहूँ लगाया जाए। और फिर वो कॉर्न प्रोड्यूस नहीं करेगा तो मार्केट में कॉर्न कम आएगा तो कॉर्न की कीमत बढ़ जाएगी। यही होता है कॉबवेब फिनोमेनन। टॉपिक पढ़ाने के पहले मैंने आपको कॉबवेब फिनोमेनन पढ़ा दिया क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज़ थी। तो market intelligence and early warning system portal ये बनाया है आपके ministry of food processing and industries ने। Ministry of food processing and industries ने बनाया है, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर ने नहीं बनाया, याद रखिए। इन्होंने लॉन्च किया market intelligence and early warning system portal, web portal वगैरह लॉन्च किया। वहाँ पे आप समझ सकते हो कि किस चीज़ की क्या प्राइसिंग है, कब क्या रहेगा, डिसीजन ले सकते हो। तो प्राइस फ्लक्चुएशन हो रहा था इसीलिए ऐसा किया है। तो क्यों होता है प्राइस फ्लक्चुएशन? एक तो मानसून की डिपेंडेंसी है, मानसून अच्छा हुआ तो खूब उपज हो गई तो आपका जो है अनाज का दाम गिर गया, मानसून कम हुआ तो आपका जो है अनाज महंगा हो गया। चेंजिंग पैटर्न ऑफ क्लाइमेट, कई जगह लोगों को जो है क्रॉप लॉस हो जा रहा है क्लाइमेट के कारण। कॉबवेब फिनोमेनन जिम्मेदार है जो कि आगे डिस्कस किया हुआ है। प्राइस के डिस्टोर्टेड प्राइस सपोर्ट सिस्टम है, जो आप एमएसपी दे रहे हो वो भी एक डिस्टोर्टेड प्राइस सपोर्ट सिस्टम है। एमएसपी पे आप प्रोक्योरमेंट करते हो, अब वो कितना रियलिस्टिक है, नहीं रियलिस्टिक है, सस्ते में ले रहे हो, ये सारी चीज़ें मार्केट प्राइस बहुत अच्छे थोड़ी मिलती है एमएसपी में। ऊपर से ओपन एंडेड प्रोक्योरमेंट, ये सारी चीज़ें हैं। एडिकेट इंफ्रास्ट्रक्चर, आप कोल्ड स्टोरेज है ही नहीं तो आप जो जाके मार्केट में फेंक आते हो सारा सामान। यही तो हुआ था ना मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में क्या हुआ था, मैं बोल रहा हूँ मंदसौर, हाँ मंदसौर में जानते हैं आप खेती वगैरह बहुत अच्छी है, तो टमाटर प्याज जो भी था पूरा, खास करके टमाटर प्याज और आलू में बहुत प्रॉब्लम है इनका। कभी-कभी एकदम ओवर सप्लाई हो जाएगा, कभी-कभी एकदम जो है मिनिमम सप्लाई हो जाएगा। रेट भी देखिए ना, दिल्ली में सरकार गिर गई थी बीजेपी की, यही प्याज के नाम पे। अभी भी बीच में हंगामा हुआ था प्याज के नाम पे, तो हम जो है पाकिस्तान से इंपोर्ट कर रहे थे, ऐसी हरकतें हो रही थी। प्याज, टमाटर और आपका आलू, तो टोमेटो, पोटैटो और अनियन टॉप हो गया, टॉप हो गया। ये जो आपके टॉप हैं ये आपके गवर्नमेंट के ग्रीन स्कीम में भी कवर्ड है, क्योंकि इनकी सप्लाई सुनिश्चित करनी है। ये हर फूड का पार्ट बनते हैं आपके प्याज, टमाटर, आलू, है ना। तो इन पे खास करके इंटेलिजेंस देखना होता है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर तो है नहीं, ये सारी चीज़ें गल जाती हैं, कोल्ड स्टोरेज नहीं है, वेयर हाउसिंग ठीक से नहीं है। यहाँ पे कॉबवेब फिनोमेनन को यहाँ पे समझाया है मैंने, इस चीज़ को आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है, तो मैं यहाँ से नहीं पढ़ाऊंगा आपको, मैंने तो वीडियो रोक के देख लीजिए, चाहिए तो रोक लीजिए। फाइनली इन्होंने यही बताया कि कॉबवेब फिनोमेनन से जो है under produce crop, over produce crop, ऐसे करके एक जो है प्राइस की साइक्लिकैलिटी चलती है, किसान को कभी भी ठीक से नहीं मिलता।
डिटेल इट will कभी हाई हो जाए कभी लो, वो भी एक साइक्लिकैलिटी भी है, लेकिन उसका फेनोमेनन जो है कॉबवेब ही है। डिटेल्स में देखिए, जो आपकी गवर्नमेंट की इंटेलिजेंस लेकर आई है, इसको क्या बोल रहे हैं हम लोग, market intelligence and early warning system portal. पहले ही आपको वार्निंग दे दें भाई कि क्या गलती करनी है क्या गलती नहीं करनी है, और मार्केट की इंटेलिजेंस, मार्केट को समझे कहाँ क्या प्राइस है। तो आपको पोर्टल पे जब आप लॉगिन वगैरह करोगे तो आपको एक जो है रियल टाइम मॉनिटरिंग पता चलेगा ना कि पिछले सीजन का रियल टाइम, तब किसान जो है सॉविंग करने के जस्ट पहले एक बार जाके देख लेगा चुप्पे चुप्पे, क्योंकि इंटेलिजेंस मिल रही है उसको। तो वो खास करके tomato, onion and potato top के लिए यही मेन चीज़ें हैं। यहीं से किसान बहुत ज़्यादा परेशान होता है फेंकने के सिस्टम में, चावल गेहूँ तो चलता रहता है। और साइमल्टेनियसली अलर्ट भी जनरेट होगा, है ना। अलर्ट जो जनरेट होगा वो कहाँ जाएगा, ऑपरेशन ग्रीन जो चल रहा है टोमेटो ओनियन पोटैटो के लिए उसके में जाएगा, ठीक है। और ऑपरेशन ग्रीन इस मार्केट इंटेलिजेंस के बेसिस पे, प्राइस के बेसिस पे ऑपरेशन ग्रीन में डिसीजन लिया जाएगा कि उसमें कोई इंटरवेंशन करने की जरूरत है, कुछ चेंज करने की जरूरत है। समझ गए, दोनों चीज़ों को रिलेट कर दिया। ये जो पोर्टल बनाया आपकी ministry of food processing and industry, industry ने, उसका इंफॉर्मेशन ऑपरेशन ग्रीन में चला जाएगा। ऑपरेशन ग्रीन के जो है इनिशिएटिव इंटरवेंशन उसी हिसाब से चेंज कर दिए जाएंगे, ताकि लोगों को सही प्राइस पे सब कुछ जो है मिले और किसानों को भी फायदा मिले। तो गवर्नमेंट इससे क्या करेगी, मॉनिटर करेगी कि सप्लाई की सिचुएशन क्या है, टाइमली मार्केट इंटरवेंशन करने की ज़रूरत है कि नहीं है, एसेंशियल कमोडिटीज़ का कितना यूज़ करना है कितना नहीं यूज़ करना है, स्टॉकिंग अलाउ करें कि नहीं करें, प्राइस की स्टेबलाइजेशन करनी होगी तो वो भी देख लेंगे। या तो प्राइस क्रैश भी ख़राब है यार, प्राइस क्रैश भी ख़राब है, कभी ग्लट सीजन आ जाए, glut season is just like lean season, जहाँ पे आपका sorry glut season is just opposite to your lean season है ना, प्राइस क्रैश हो जाता है, glut season is just opposite to your lean season, sorry. तो लीन सीजन आ जाए तो आपकी प्राइस क्या बढ़ेगी, बढ़ जाएगी, और ग्लट सीजन आता है तो प्राइस आपका जो है क्रश क्रैश हो जाता है। तो दोनों चीज़ों से बचना है, स्टेबलाइजेशन करनी है, तो ये मार्केट इंटेलिजेंस करेगा फिरोज शाह की तरह। पोर्टल जो है डिसेमिनेट करेगा इन्फॉर्मेशन टॉप से रिलेटेड, टोमेटो ओनियन पोटैटो से रिलेटेड किसको इन्फॉर्मेशन करेगा, ये उसके प्राइस क्या है, अराइवल क्या है इस मार्केट में, कब आने वाला है, कब आने वाला नहीं आने वाला, एरिया का यील्ड कितना हुआ है, प्रोडक्शन कैसी हुई है, क्रॉप के कैलेंडर कहाँ पे कौन सा क्रॉप किस टाइम पे लगाया जा रहा है, क्रॉप की एग्रोनॉमी समझनी है सारी चीज़ें, and easy to use visual format में होगा। Operation green launch by ministry of food processing and industry. जो ऑपरेशन ग्रीन था टॉप, वो भी ministry of food processing industry था, उसी को अच्छा चलाने के लिए कि क्या इंटरवेंशन लिए जाए, ये इंटेलिजेंस चीज़ आई है, पोर्टल आया है। कितना आउटले दिया गया था, दिया गया था ऑपरेशन ग्रीन में 500 करोड़ का, और एम वही था कि आपके टॉप के जो क्रॉप है टोमेटो ओनियन पोटैटो, उनकी प्राइस में जो है मतलब स्टेबिलिटी रहे, या ये कहें कि सप्लाई डिमांड में स्टेबिलिटी रहे, ताकि सारे ये जो टॉप क्रॉप्स हैं थ्रू आउट द कंट्री आपको पूरे साल विदाउट प्राइस वॉलेटिलिटी, ये नहीं कि प्याज जो है कल को पचास रुपये में मिल रहा है, परसों पाँच हज़ार में मिल रहा है, तो ऐसी हरकतें ना हो। तो उसके लिए आपका जो ऑपरेशन टॉप था, ऑपरेशन ग्रीन था सॉरी टॉप के लिए, वो आपके ministry of food processing and industry ने लॉन्च किया था, और उसी को सुदृढ़ करने के लिए डिसीजन अच्छे लिए जा सकें उसके लिए market intelligence and early warning system portal भी लेकर आए। तो इस लेक्चर में इतना ही, नेक्स्ट में मिलेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट में मिलेंगे तो हम लोग एग्रीकल्चरल मार्केटिंग की शुरुआत करेंगे। चलिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।